दोस्तों, कई लोग FICKLE-MINDED होते हैं, अपने डिसीजंस पे, सिलेक्शंस पे टिक नहीं पाते, दिमाग इधर से उधर डोलता रहता है, कभी कुछ कर लिया, कभी कुछ कर लिया, कोई भी चीज़ अच्छे से नहीं कर पाते, कोई भी काम अच्छे से नहीं कर पाते, किसी काम को कंप्लीट नहीं कर पाते, बस ध्यान भटकता रहता है, ये कर लूँ, वो कर लूँ, ये छोड़ देता हूँ, वो कर लेता हूँ, इधर से उधर डोलते रहते हैं। तो दोस्तों, अगर आपका भी दिमाग ऐसा है तो कोई बात नहीं, ये बड़ी कॉमन प्रॉब्लम है। मैं कुछ सोल्यूशन बताऊंगा, कुछ तरीके बताऊंगा, उनको अपनाना। दोस्तों, आपने अपने फैसलों पर, अपने डिसीजंस पर, अपने कमिटमेंट्स पर वेट डालना है, वजन डालना है, उनको इतना भारी कर देना है कि वो बार-बार उठ के इधर से उधर ना जा पाए। भारी कैसे करोगे? डिसीजंस लेने में टाइम दो, रिसर्च लगाओ, चुटकियों में डिसीजन ले लिया, नहीं ये अच्छा ये कर लिया, एफर्ट्स लगाओ, समझो, सोचो, लोगों से पूछो, जानो, तब जाके डिसीजन लो, ढंग से प्रिपरेशंस करो और फिर स्टार्ट करो और अपने डिसीजन की रिस्पेक्ट करो। कोई भी डिसीजन परफेक्ट नहीं होता, वो एक इंसान अपने एनवायरनमेंट के बेसिस पे, अपनी सोच के बेसिस पे, अपने दिमाग के बेसिस पे लेता है, सोच समझ के लेता है। उसकी रिस्पेक्ट करना बहुत ज़रूरी है, वो आपकी आइडेंटिटी है, वो डिसीजन आपको रिप्रेजेंट कर रहा है, आप उस पर नहीं टिक रहे, मतलब आपकी पर्सनैलिटी बेकार है, हल्की है। चाहे सही हो गलत हो, अपने डिसीजन को रिस्पेक्ट करना है जब तक कि बहुत बड़ा ब्लंडर ना हो, और बहुत सोच के डिसीजन लोगे तो ब्लंडर नहीं होगा। उसके साथ खड़े रहना है, मेहनत करनी है, फेलियर्स का भी सामना करना है। तो अगर आप अपने डिसीजन पे इतना वजन डाल दोगे, इतने एफर्ट्स लगा दोगे, तो डिसीजन को स्विच करना आसान नहीं रह जाएगा। दोस्तों, कोई भी डिसीजन लिया है, कोई भी फैसला करा है, अब आपने उसको टाइम देना है। एक टाइम निर्धारित कर लो, चाहे वो कुछ महीने हो कुछ साल हो, इतना टाइम मैंने अपने डिसीजन पे इस चीज को देना ही देना है। इसके बीच में स्विच करने का नहीं सोचना। कोई करियर है, कुछ साल उसको देने ही देने हैं। बिजनेस शुरू करा, अब ज्यादातर लोग क्या करते हैं, बड़ी होप से बिजनेस स्टार्ट करते हैं, पर उन्हें यह नहीं पता होता कि बिजनेस में हमेशा पहले कुछ साल स्ट्रगल होती है, गेस्टेशन पीरियड होता है, और वो कुछ महीनों में ही भाग जाते हैं, छोड़ देते हैं। तो पहले टाइम निर्धारित कर लो कि मैंने कम से कम 2 साल या कुछ भी टाइम इस डिसीजन को देना है, मेहनत करनी है, लगन से काम करना है, स्ट्रगल करना है, फेलियर्स का भी सामना करना है, पीछे नहीं हटना। हमेशा अपने डिसीजन को टाइम दो, टाइम निर्धारित करो और अड़े रहो। दोस्तों, एक फीलिंग होती है ना, फियर ऑफ मिसिंग आउट। हम एक चीज कर रहे हैं तो लाइफ में क्या-क्या चीज मिस कर रहे हैं। मैं जॉब कर रहा हूं तो मैं बिजनेस कर लेता, मैं घर में बैठा टीवी देख रहा हूं तो दोस्तों के साथ बाहर चले जाता। मैं घर में आराम कर रहा हूं, इससे अच्छा बाहर घूमने चले जाता। मैं पढ़ाई कर रहा हूं, इससे अच्छा पैसा कमा लेता। तो ये जो सोच होती है ना कि मुझे क्या क्या नहीं मिला, मैं क्या क्या कर सकता हूं, ये सबसे खराब सोच है। दोस्तों, इस लाइफ में लाखों करोड़ों चीजें हैं, कोई भी इंसान इन सब चीजों को नहीं पा सकता, नहीं कर सकता, खासकर एक टाइम में। इस बात को आपको खुले दिल से एक्सेप्ट करना पड़ेगा। हर लाइफ एक यूनिक कहानी है, कुछ चीजें होंगी, कुछ चीजें नहीं होंगी, बल्कि मैं कहूंगा कुछ चीजें होंगी और बहुत कुछ नहीं होगा। आपने करोड़ों साल जिंदा नहीं रहना है, एक्टिव लाइफ कम है, जो जो चीजें हो सकती है वो होंगी और आपकी कहानी को यूनिक बनाएंगी। अपनी कहानी पे, अपनी लाइफ पे फोकस रखो। आपको जो चीज मिली है इस समय, आप जो चीज कर रहे हो, चाहे काम कर रहे हो, चाहे सो रहे हो, चाहे मजे कर रहे हो, वो भी इंपॉर्टेंट है, वो भी स्पेशल है। उसके लिए भी बहुत लोग तरसते हैं, वो भी इंपॉर्टेंट है, उस पर फोकस लगाओ। जो नहीं मिला उससे फोकस हटाओ। और दोस्तों, हर इंसान के कोई ना कोई इश्यूज होते हैं, प्रॉब्लम्स होती हैं, चाहे वो कितना अमीर हो, कितना ही आपसे ज़्यादा एंजॉय कर रहा हो, लोगों से कंपैरिजन करना बिल्कुल बंद कर दो। दोस्तों, ये जो परफेक्शन की रेस है ना, सबसे बेस्ट मिलने की, परफेक्ट मिलने की, इसमें पार्टिसिपेट करना बंद कर दो। लाइफ में कभी भी कुछ भी परफेक्ट नहीं होता, लाइफ हमेशा इम्परफेक्ट होती है। आज कोई भी काम कर रहे हो तो आपको लगेगा कि दूसरा काम परफेक्ट है, इसमें तो बुराइयां ही बुराइयां हैं। Grass always appears greener on the other side, इस बात को समझो। कोई भी चीज़ परफेक्ट नहीं होती, सब में अपने फ्लॉज होते हैं, कमियां होती हैं, स्ट्रगल्स होती हैं। जो कर रहे हो, जो भी काम आप कर रहे हो, उसमें परफेक्शन की तरफ आगे बढ़ो। परफेक्शन एक पॉइंट नहीं है, परफेक्शन एक यात्रा है। कंटिन्यूअस इंप्रूव करना है, सीखना है। तो स्विच नहीं करना, जो भी काम कर रहे हो उसमें निरंतर इंप्रूव करना है, बेहतर बनना है, आगे बढ़ना है। और दोस्तों, एंड में मैं बोलूंगा, ये आपका नेचुरल ट्रेट है कि आप चीज़ों पे नहीं टिक पाते, इधर उधर की चीज़ों पे, ऑप्शंस पे दिमाग जाता रहता है, बार बार स्विच करने का मन करता है। ये आपका एक नेचुरल ट्रेट है, आप इससे भाग नहीं सकते कि एक दिन में खत्म हो जाए, ऐसा नहीं होगा। आपने इंप्रूव करना है, बेहतर बनना है। आपको लग रहा है आपके अंदर कमी है, उसके लिए एफर्ट्स डालो, धीरे धीरे इंप्रूव कर जाओगे। जितना दूर भागोगे, अवॉइड करोगे, उतना ही आपका नुकसान होगा, आप इंप्रूव नहीं कर पाओगे। धीरे धीरे इंप्रूव करो। Thank you दोस्तों।